दोस्तों, क्या आपको पता है कि धन्या उगाने का जो आसन तरीका है, आपको पता है कि हम इजिली 5-6 डेज के अंदर हम इस तरह के धन्या कंटेनर में कैसे इजिली ग्रो कर सकते हैं? और इसके उपर आज हम वीडियो लेकर आए हैं कि कौन सी तरीका जो है अपना कर हम इजी ली 6-7 डेज के अंदर इस तरह के धनिया कंटेनर में उगा सकते हैं कि पहले जो धनिया होते हैं मैंने इसको दो दिन लगवग 48 आउर्स के लिए पानी में भीगो के छोड़ दिये थे पानी के भीगोने के बाद क्या होता है कि जो धनिया के जो छिलके होते हैं ये मोटे होते हैं तो 48 hours के बाद जो जार्मिनेट का process है वो easily start हो जाएंगे जब हम seeds छिलकाओ करेंगे मिट्टी के उपर हम इस तरह जाली के उपर हम धनिया को धो के चान लेंगे फिर उसके बाद इसको हम एक दिन धूप में रख देंगे यह जब पूरा ड्राय हो जाएगा तब हम इसके लिए जो है मिट्टी रेडी करेंगे और जो pot का size है क्या लेना चाहिए यह मैं garden soil ले रही हूँ 60% और यह जो cowden compost है इसको मैं ले रही हूँ 30% और यह है sand तो मैं इसको 10% ले रही हूँ यह तीनों चीज मिलाने का जो मतलब होता है कि मिट्टी के अंदर जो है moisture maintained होके रहेगा आप चाहे तो इसके साथ भर्मी कमपोस्ट भी ले सकते हैं और जो लीप मोल कमपोस्ट होते हैं उसको भी आप ले सकते हैं और यह जो पॉट में ले रही हूँ यह height में छोटे हैं मतलब ही इसका height जो है 4 इंच है और नीचे के जो hole होते हैं और नीचे के part हम इसको बंद कर देंगे इसके बाद हम इसके उपर मिट्टी रखेंगे यह चोड़ा में उपर की तरफ लगभग 20 इंच है और height में थोड़ा इसमें कम है इसके बाद हम इसमें मिट्टी फिल करेंगे मिट्टी जो फिल करने के बाद क्या होगा तो हम इसको पूरी तरह पानी देके पूरी तरह अच्छी तरह इसको भीगो देंगे और पूरा पानी में इसको फिल अप कर देंगे और जब हम इसमें ये देखिए पूरा पानी भर गया और उपर हम जो है ये सीट को इस तरह स्प्रिंकल कर देंगे मतलब एक ही जगा ज्यादा नहीं डालेंगे पूरा एरिया कभरप करके आपको स्प्रिंकल करना है इस तरह क्योंकि जब सेट जर्मिनट होने लगे तो वह गुच्छे में रुखना जाए उसको थोड़ा डिस्टांस मतलब मिल जाए ग्रोव होने में और उसके बाद हम मैं ले रही हूँ ये थोड़ा से लिप मूल कंपोस्ट है मैं इसको उपर थोड़ा थोड़ा मतलब स्प्रिंकल कर रही हूँ इस तरह आपको पूरा जो बॉकेट को पूरा कवर अप कर देना है और एक चीज आपको ध्यान रखना है कि आपको डेली मौनिंग इसे सावरिंग करना है पूरा पानी नहीं देना है इसके उपर और पूरा ड्राय भी नहीं छोड़ना है इस तरह आपको सावरिंग करना है देली मॉनिंग, नहीं तो क्या है कि सीट्स को जर्मिनिट होने में टाइम लग सकता है पहले मैंने इसको पानी दे दिया मॉश्चर मेंटन करने के लिए और जब आपको पूरा ड्राय लगे तब भी आप इसको थोड़ा सा हलका सा मग में पानी दे सकते हैं नहीं तो मॉनिंग और इबनिंग आप इस तरह की सावरप करिए यह देखिए यह दो दिन के बाद का अपडेट जो सीट्स जर्मिनिट होना स्टार्ट हो गए है छोटी छोटी लिपसाना इसके उपर सुरू हो गए है यह आफ्टा टू डेज के बाद का जो अपडेट में आपको दिखा रही हूँ और यह है फोर डेज का अपडेट जो थोड़े बड़े साइज में इसमें ग्रो हो गए है और आए दोस्तों यह हमारा सेवन डेज का फाइनल लूक अफ है मतलब और दो दिन में यह पूरा हाइट में आ जाएंगे जो यह अमेजिंग ट्रिक है मैंने आपको बताए है तो कितने जल्दी आपको धनिया जो करिंडर्सिस ग्रो करने का तरीका अगर आपको वीडियो आज पसंद आये हो तो लाइक जरूर करना शेयर करना भी मत भूलना और हो सकते चैनल को सस्क्राइब भी करना मत भूलना थेंक यू बाई